नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर, आप देख रहे हैं SB Digital. इस वीडियो अंदर मैं Realme X7 and Mi 10i ये दोनों स्मार्टफोन के बीच डिटेल्ड फोटो कंपैरिजन इस वीडियो के अंदर ये पे हम करने वाले हैं। इससे पहले इसका वीडियो कंपैरिजन किया था, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो कार्ड पे क्लिक करके वीडियो को आप देख सकते हैं। Ultra wide 10x zoom 64 MP 108MP night mode सब कुछ हम इस वीडियो के अंदर टेस्ट करने वाले हैं और बहुत ही डिटेलिंग के साथ ये टेस्ट होने वाला है, तो वीडियो को देखते रहिए। तो फर्स्ट ये दोनों पिक्चर ये पे आप देख सकते हैं, जहाँ पे सैचुरेशन अगर मैं दिखाऊं तो ये जो ब्लू कलर आपको देखने को मिल रहा है, ऐसे अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो सैचुरेशन स्लाइटली ज्यादा मिल रहा है Mi 10i के अंदर। वहीं पे Realme X7 एक नेचुरल टोन यहाँ पे मेंटेन कर रहा है। HDR की बात करूँ तो ये शेड के नीचे का एरिया यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा लाइट अप यहाँ पे कर दिया है Realme X7। वहीं पे Mi 10i के अंदर नॉर्मल सही पिक्चर हमें देखने को मिल रहा है। अगला इस पेड़ के ऊपर अगर हम नजर डालें तो ये पे आप देख सकते हैं दोनों के अंदर ही बहुत ही ज्यादा same to same colour tone हमें देखने को मिल रहा है। सैचुरेशन किसी के अंदर भी ज्यादा कम ऐसा नहीं है। एंड इसके साथ ही अनफॉर्चुनेटली ये इसका भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी उतना ज्यादा डिफरेंस हमें इसके अंदर देखने को नहीं मिल रहा है। Mi 10i and Realme X7 के अंदर बहुत ही ज्यादा प्रॉपर टोन यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है हर एक सीन के अंदर। अगला सेमी एंगल से लिया हुआ और एक पिक्चर ये पे आप देख सकते हैं, जहाँ पे इसका टेक्स्ट अगर मैं दिखाऊं तो ये पे आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा क्लियरिटी विजन के साथ हमें देखने को मिल रहा है Realme X7 के अंदर। एंड जूम करने के बाद भी अच्छे तरीके एक मैक्सिमम लिमिट यहाँ पे रीच किया है Realme X7 के अंदर। वहीं पे Mi 10i slightly यहाँ पे जूम आउट कर दिया है। एंड ओवरऑल दोनों ही फोटो को अगर मैं जज करूँ तो स्लाइटली यहाँ पे एक बेटर कलर टोन प्रोवाइड कर रहा है Realme X7। Next ये गेट का पिक्चर जहाँ पे स्लाइटली जूम इन कर दिया है Realme X7। वहीं पे Mi 10i एक अच्छे तरीका वाइड एंगल सा पिक्चर ये पे मेंटेन किया है और ये नॉर्मल पिक्चर है, कोई वाइड एंगल लेंस से खींचा हुआ पिक्चर नहीं है। पर्टिकुलरली इस फोटो के अंदर ये पे हमने HDR on नहीं किया था, फिर भी ये पे आप देख सकते हैं HDR का काम, डायनामिक रेंज का काम बहुत ही अच्छे तरीके से ये पे किया है Mi 10i। Colour temperature में स्लाइटली एक वार्म टोन ये पे प्रोवाइड कर रहा है Mi 10i। वहीं पे Realme X7 में स्लाइटली कूलिश टोन हमें देखने को मिल रहा है। डिटेलिंग की बात करूँ तो अगर मैं जूम करके आपको दिखाऊं तो ये पे आप देख सकते हैं ये इसका मैक्सिमम रीच है, जहाँ पे दोनों का डिटेलिंग बहुत ही ज्यादा सेम टू सेम हमें देखने को मिल रहा है। इसके अंदर भी डिटेलिंग यहाँ पे रिड्यूस नहीं हुआ है। एंड सच में ये पे आप नोटिस कर सकते हैं Realme X7 slightly पे जूम इन कर दिया है, वहीं पे Mi 10i एक वाइड एरिया यहाँ पे कैप्चर किया है। इस पिक्चर के अंदर सैचुरेशन ये पे आप नोटिस कर सकते हैं, ये जो स्कूल है इसके ऊपर जो पेड़ वगैरह ये पे आप देख सकते हैं, इसके ऊपर सैचुरेशन बहुत ही अच्छे तरीके से एक ओवर सैचुरेट पिक्चर हमें देखने को मिल रहा है Realme X7 के अंदर। वहीं पे Mi 10i एक बहुत ही ज्यादा क्लोज टू आई पिक्चर ये पे क्लिक किया है, जहाँ पे दोनों के अंदर डिफरेंस ये पे आप देख सकते हैं बिल्कुल ये Realme X7 की तरह ओवर सैचुरेट नहीं लग रहा है। तो ओवर सैचुरेट तो ऑब्वियसली किया है, फिर भी HDR बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज किया है। डायनेमिक रेंज वगैरह ये पे आप देख सकते हैं, बच्चे के जो कलर टोन है, एक्सपोजर वगैरह बहुत ही अच्छे तरीके से ये पे मैनेज किया है Realme X7। जहाँ पे Mi 10i के अंदर स्लाइटली पे हमें डार्किश टोन मिल रहा है। एंड इसके साथ ही डिटेलिंग की बात करूँ तो अगर मैं आपको पेड़ के ऊपर जूम करके दिखाऊं तो Realme X7 बहुत ही ज्यादा ये पे जूम हो गया है। तो डिटेलिंग तो ऑब्वियसली रिड्यूस लग रहा है एंड ऑयल पेंटिंग तरीका पिक्चर ये पे प्रोड्यूस किया है। एंड Mi 10i आप देख सकते हैं जूम बिल्कुल ही ज्यादा नहीं किया है एंड जितना भी किया है उसके अंदर क्लियरिटी बहुत ही अच्छे तरीके से मेंटेन किया है। तो आप मान सकते हैं Mi 10i यहाँ पे स्लाइटली सेफ साइड खेल गया, बट इस पिक्चर के अंदर जो एक क्वालिटी टोन होता है वो ये पे मेंटेन कर रहा है Mi 10i। अगला इस पिक्चर के अंदर ये पे हमने HDR on कर दिया है और डिफरेंस ये पे आप समझ सकते हैं कितना ज्यादा हमें देखने को मिल रहा है। ऑब्वियसली ये पे आप देख के ही समझ सकते हैं Realme X7 का पिक्चर फर्स्ट लुक में ही देखने में बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल एंड अट्रैक्टिव लग रहा है ग्रीन कलर की वजह से। वहीं पे Mi 10i एक close to natural picture capture किया है, जहाँ पे इसका ओरिजिनल टोन नेकेड आई से अगर आप देखते हो तो जो टोन ये पे आपको देखने को मिलेगा, जो कलर आपको देखने को मिलेगा, सेम टू सेम वही कलर ये पे कैप्चर किया है। एंड ऑब्वियसली ये पे आप बोल सकते हैं एचडीआर स्लाइटली हमें कम देखने को मिलता है Mi 10i के अंदर। वहीं पे Realme X7 slightly पे कलर बूस्ट कर दिया है और देखने में बहुत ही ज्यादा सही लग रहा है। एंड डायनामिक रेंज भी ये पे आप देख सकते हैं Realme X7 के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे मैनेज कर लिया। अब डिटेलिंग की बात करूँ तो स्लाइटली पे पत्ते की तरफ चलते हैं, ये पे आप देख सकते हैं दोनों के अंदर कैसा हमें डिफरेंस देखने को मिल रहा है। X7 के अंदर ऑलवेज एक जूम पिक्चर देखने को मिल रहा है, जहाँ पे डिटेलिंग आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा खासा एक बड़ा सा पिक्चर मिल रहा है। वहीं पे Mi 10i इसके कंपैरिजन में स्लाइटली हमें जूम आउट पिक्चर देखने को मिल रहा है। और ये पे X7 zoom करने के बाद भी डिटेलिंग उतना ज्यादा ये पे लॉस नहीं किया है, स्लाइटली पे स्मूथ लग रहा है। फिर भी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके में टेक्सचर इसके अंदर देखने को मिल रहा है। तो डिटेलिंग के मामले में स्लाइटली मैं ये पे प्लस पॉइंट देना चाहूंगा Realme X7 को। तो फाइनली अगर आपको एक सैचुरेटेड पिक्चर पसंद है जहाँ पे आपको एडिट ना करना पड़े, अच्छे तरीके एक डायनामिक रेंज देखने को मिल जाए, तो आप Realme X7 को देख सकते हैं। नेक्स्ट ये पिक्चर ये पे आप देख सकते हैं जहाँ पे फर्स्ट ये पे नोटिस हो रहा है वो है कलर टेम्परेचर। ये पे आप देख के ही समझ सकते हैं बहुत ही कूल टोन मिल रहा है, आई सूदिंग पिक्चर हमें देखने को मिल रहा है Mi 10i के अंदर। और ये पे X7 picture को कर दिया थोड़ा सा बर्न और एक्चुअल ग्रीन कलर जो है वो बहुत ही ज्यादा वार्म कर दिया है। एंड दोनों ही फोटो ये पे कलर बूस्ट ऑन करके लिया गया है, यानी इसके अंदर जो एआई मोड दिया है इसको ऑन करके हमने लिया है। और दोनों के अंदर डिफरेंस ये पे आप देख सकते हैं एज ऑलवेज थोड़ा सा जो डीप टोन है, कॉन्ट्रास्ट वाला टोन हमें देखने को मिल रहा है Mi 10i के अंदर। वहीं पे Realme X7 बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे शेडो को मैनेज किया है। स्काई की बात करूँ तो ये पे आप देख सकते हैं स्काई के ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से सैचुरेशन मिल रहा है, कलर टोन बहुत ही बढ़िया है Mi 10i के अंदर। वहीं पे X7 एक न्यूट्रल टोन प्रोवाइड किया है। बट ऑब्वियसली आप भी यहाँ पे देख के समझ सकते हैं स्काई का कलर बहुत ही बढ़िया लग रहा है Mi 10i के अंदर। डिटेलिंग की बात करूँ तो ये पे मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, दोनों के अंदर ही बहुत ही अच्छे तरीके में डिटेलिंग देखने को मिलता है। तो अभी तक जितने भी पिक्चर ये पे हमने रिव्यू किया Realme X7 and Mi 10i के अंदर कोई भी डिटेलिंग रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, किसी के अंदर भी कम ज्यादा नहीं, दोनों के अंदर ही बहुत ही सेम तरीका डिटेलिंग हमें देखने को मिल रहा है। और अगर इस एरिया में जूम करो तो डिटेलिंग ये पे आप देख सकते हैं ऑब्वियसली इस एरिया में थोड़ा सा डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है। 10i के अंदर क्लियरिटी स्लाइटली पे ज्यादा है, टेक्सचर बहुत ही अच्छे तरीके से देखने को मिल रहा है। वहीं पे X7 कर दिया है पूरा ऑयल पेंट तरीका ब्लर और स्मूथनेस भी बहुत ही ज्यादा है। डिटेलिंग टेक्सचर का काम आपको और भी देखना है तो इस पिक्चर के पे आप देख सकते हैं। अगर मैं आपको जूम करके ये इसका फुल जूम, इससे ज्यादा ये पे जूम नहीं होता और इसके अंदर डिटेलिंग ये पे आप देख सकते हैं दोनों का ही डिटेलिंग बहुत ही ज्यादा सिमिलर है। इस एरिया पे अच्छी तरीके से ये पे आप नोटिस कर सकते हैं Mi 10i के अंदर टेक्सचर एंड डिटेलिंग स्लाइटली हमें ज्यादा देखने को मिल रहा है। टेम्परेचर की बात करूँ तो ये पे भी सेम ही है, मतलब वार्म टोन मिल रहा है Realme X7 के अंदर। वहीं पे 10i ये पे एक बहुत ही अच्छी तरीका आई सूदिंग कूल टोन ये पे प्रोवाइड कर रहा है। बट पीछे का जो बैकग्राउंड है इस सीन में कुछ अलग हमें सिचुएशन देखने को मिल रहा है। ये पे आप देख सकते हैं सैचुरेशन ठीक तरीके से पे मेंटेन नहीं कर पाया Mi 10i। वहीं पे X7 बहुत ही अच्छी तरीके कलर टोन मेंटेन किया है, मतलब सभी एरिया को ये पे ग्रीनरी नहीं कर दिया है, जिसका जो कलर है वो बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे डिफरेंशिएट किया है। और Mi 10i के अंदर ये पे आप देख सकते हैं पूरा एरिया जो है वो एक ही ग्रीन कलर के थीम से कवर किया है। एंड इस पत्ते के ऊपर अगर मैं फोकस करूँ तो ये पे आप देख सकते हैं और एक डिटेलिंग का एग्जाम्पल जहाँ पे Mi 10i बहुत ही अच्छी तरीके टेक्सचर कैप्चर किया है एंड देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है MI का पिक्चर। वहीं पे Realme एक बहुत ही स्मूथ टोन ये पे प्रोवाइड कर रहा है जो इस सिचुएशन में जरूरत नहीं है। तो आप बोल सकते हैं इस सिचुएशन में क्लियरिटी के मामले में स्लाइटली आगे है Mi 10i। Next ये जो फोटो है ये एचडीआर ऑन करके खींचा है और HDR on करने की वजह से इस सिचुएशन के अंदर Mi 10i बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर पाया है, यानी कि आप देख सकते हैं स्लाइटली व्हाइट टोन यहाँ पे ज्यादा हो गया और इसके ऊपर एक व्हाइट का ओवरले हो गया है। वहीं पे X7 का क्लियरिटी लेवल यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल ही कोई व्हाइट टोन ने यहाँ पे डिस्टर्ब नहीं किया है, पूरा क्लियर पिक्चर हमें देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा जूम करके अगर मैं आपको दिखाऊं तो देख सकते हैं HDR दोनों के अंदर ही बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज किया है, बट सब्जेक्ट के ऊपर white reflected layer related issue हमें देखने को मिल रहा है। अगला ये जो फोटो है ये 10x zoom करके ये पे हमने खींचा है, जहाँ पे ब्लरीनेस ये पे आप देख सकते हैं कि इसके अंदर ज्यादा मिल रहा है एंड दोनों ये पे 10x zoom करके खींचा है, फिर भी ये पे स्लाइटली ज्यादा जूम हुआ है X7 के अंदर। 10i इसके कंपैरिजन में स्लाइटली कम है, दोनों ये पे 10x zoom करके खींचा गया है, फिर भी यहाँ पे आप देख सकते हैं X7 slightly पे ज्यादा जूम किया है एंड Mi 10i इसके कंपैरिजन में स्लाइटली कम। टेक्सचर की बात करती है पे मैं अगर फुल जूम करके दिखाऊं तो बहुत ही ज्यादा ब्लरीनेस यहाँ पे स्मूथ पिक्चर हमें प्रोवाइड कर रहा है Realme X7, तो इसका मतलब डिटेलिंग कम है। वहीं पे 10i का पिक्चर ये पे आप देख सकते हैं स्ट्रक्चर बहुत ही अच्छी तरीके से नजर में आ रहा है एंड इसके अंदर जो ग्रिप मिलता है, इसके अंदर जो पार्टिकल्स है वो बहुत ही सही तरीके से ये पे विजिबल हो रहा है। तो फाइनली 10x zoom करने के बाद क्लियरिटी ये हमें ज्यादा देखने को मिल रहा है Mi 10i के अंदर। अगला ये है और एक 10x zoom का एग्जांपल, जब पे अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो इसको भी पूरा जूम कर लेते हैं एंड ये पे आप अच्छी तरीके से डिटेलिंग का अंदाजा लगा सकते हैं, जहाँ पे बहुत ही स्मूथ पिक्चर ये पे प्रोवाइड कर रहा है Realme X7। वहीं पे 10i के अंदर 10x zoom करने के बाद भी इतना ज्यादा क्लियरिटी पे विजिबल हो रहा है एंड स्ट्रक्चर बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे नोटिस हो रहा है। तो दोनों के अंदर फाइनल डिफरेंस ये पे आप देख सकते हैं कैसा हमें स्मूथ देखने को मिल रहा है X7 के अंदर एंड 10i बहुत ही स्ट्रक्चर के साथ डिटेलिंग पिक्चर ये प्रोवाइड कर रहा है। तो पिक्सल जो है बहुत ही अच्छी तरीके से पे विजिबल हो रहा है, तो 10i ने बिल्कुल इसको पिक्सलेट नहीं किया, तो डिटेलिंग के ऊपर ये बहुत ही अच्छी तरीके से काम किया है Xiaomi ने। एंड पीछे जो स्पॉट है इसके ऊपर अगर मैं जूम करूँ तो ये पे आप देख सकते हैं ठीक तरीके से तो ऑब्वियसली नहीं विजिबल हो रहा है किसी के अंदर, फिर भी ये पे आप देख सकते हैं X7 के अंदर एक स्पॉट तरीके में देखने को मिल रहा है एंड पिक्सलेट का इशू यहाँ पे मिल रहा है। वहीं पे Mi 10i ने जितना पॉसिबल है वो यहाँ पे डिटेलिंग रखने की कोशिश किया है। और ये पे स्लाइटली भी अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो ये पे आप दोनों के अंदर डिटेलिंग समझ सकते हैं किसके अंदर डिटेलिंग ये पे ज्यादा मिल रहा है। तो अब इसलिए हर एक पिक्चर के अंदर अप्लाई नहीं होता है, नॉर्मल पिक्चर के अंदर इतना डिटेलिंग का इशू देखने को नहीं मिलेगा, ये ओनली 10x पे ही मिलता है। तो 10x के अंदर कैसा हमें डिफरेंस देखने को मिलता है दोनों के अंदर वो ये पे आप समझ सकते हैं। और ये फुल सनलाइट के टाइम है, कोई सनसेट का टाइम नहीं है, फुल सनलाइट के टाइम है, तो लाइटिंग का कोई भी इशू ये पे नहीं है। नेक्स्ट ये ग्रीन थीम वाला पिक्चर, जहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन कलर बहुत ही अच्छी तरीके से विजिबल किया Mi 10i। वहीं पे स्लाइटली ब्लू स्टोन ये पे प्रोवाइड कर रहा है, स्लाइटली कूल टोन ये पे प्रोवाइड कर रहा है Realme X7। यानी कि आप देख सकते हैं पत्ते के अंदर थोड़ा सा ब्लैक शेडो होने की वजह से एक ड्रामेटिक टोन ये पे लग रहा है। वहीं पे X7 ने इसको पूरी तरीके से लाइट अप कर दिया और शेडो एरिया के अंदर लाइट ऑब्वियसली जरूरत है, बट हर एक सिचुएशन के अंदर नहीं। जैसे इस सिचुएशन के अंदर थोड़ा सा ब्लैक रहता तो दोनों के अंदर डिफरेंस ये पे आप देख सकते हैं, स्लाइटली ब्लैक होने से ड्रामेटिक पिक्चर ये पे क्रिएट कर दिया है Mi 10i ने। एंड इस ग्रीन कलर को अगर मैं दिखाऊं तो ऑब्वियसली ग्रीन कलर को और ज्यादा सेचुरेट कर देता है, जिसकी वजह से स्लाइटली आपके आंख में लगता है और Realme X7। वहीं पे Mi 10i एक बहुत ही अच्छे तरीके से कलर टोन प्रोवाइड किया है और बहुत ज्यादा अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो ये पे आप देख सकते हैं एंड वॉल के ऊपर स्लाइटली प्रॉब्लम ये पे आप देख सकते हैं, कोई भी कलर ग्रेडियंट का प्रॉब्लम नहीं है, पूरी तरीके से सॉलिड कलर ये पे प्रोवाइड किया है Mi 10i। वहीं पे X7 के ऊपर ये पे आप देख सकते हैं पूरी तरीके से सॉलिड ये नहीं है, स्लाइटली नेगेटिव इफेक्ट ये पे लग रहा है। एंड ये जो कचरा ये पे रखा है इसके ऊपर अगर मैं जूम करूँ तो ये पे आप देख सकते हैं डिटेलिंग किसके अंदर ज्यादा मिल रहा है, एक स्ट्रक्चर टोन किसके अंदर ज्यादा मिल रहा है। बट अच्छी बात यह कि नेकेड आई से जो पिक्चर हमें देखने को मिलता है वो यहाँ पे प्रोवाइड किया है Realme X7 में। आंख में जैसा देखने में लग रहा है वैसे ही यहाँ पे पिक्चर प्रोवाइड किया है Realme X7। अगला इसके फ्रंट कैमरे का सेल्फी यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये Portrait मोड से लिया गया है, यानी कि Portrait मोड ऑन करके यहाँ पे सेल्फी लिया गया है, तो दोनों के अंदर डिफरेंस ये पे आप समझ सकते हैं। X7 में दिया है 32 MP का कैमरा एंड Mi 10i के अंदर दिया है 16 MP का कैमरा। एंड दोनों का जो फर्स्ट थिंग्स ये पे आप नोटिस कर सकते हो है कलर टेम्परेचर बहुत ही कूल टोन प्रोवाइड कर रहा है, बहुत ही स्मूथिंग पिक्चर ये पे प्रोवाइड कर रहा है Mi 10i। वहीं पे X7 बहुत ही वार्म टोन प्रोवाइड कर रहा है। तो ये अपना अपना चॉइस है। इस सिचुएशन के अंदर मैं आपको देख के बताऊं तो स्लाइटली मुझे बेहतर लग रहा है Realme X7 का पिक्चर। कलर टोन बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे मैनेज किया है एंड वार्म टोन की वजह से ये सनसेट टाइम का पिक्चर है तो उस टाइम के हिसाब से बहुत ही अच्छी तरीके का टोन ये पे प्रोवाइड किया है। इसके एआई डिटेक्शन की बात करूं तो अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो बालों के अंदर ये पे आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें कैसा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। Mi 10i का हेयर डिटेक्शन ये पे आप देख सकते हैं बिल्कुल ही कोई गलती यहाँ पे नहीं किया है। वहीं पे X7 के अंदर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके हमें डिस्टर्बेंस देखने को मिल रहा है, तो अब इसलिए आपको दूर से समझ में नहीं आएगा, ऐसे करके अगर मैं आपको पिक्चर दिखाऊं तो समझ में नहीं आएगा, अच्छे तरीके से अगर जूम होता है तो ही ये समझ में आता है। तो हर एक एज के ऊपर अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो दोनों के अंदर डिफरेंस ये पे आप समझ सकते हैं। एक एक करके ये पे आप देख लो कैसा हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। कुछ एरिया पे Realme X7 का एज डिटेक्शन बहुत ही गलती यहाँ पे किया है और टी शर्ट के इस सिचुएशन पे, पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके का कटिंग किया है Realme X7, कोई गलती यहाँ पे नहीं है, बहुत ही एक सिनेमेटिक लुक ये पे हमें देखने को मिल रहा है। वहीं पे Mi 10i में इस टी शर्ट एरिया पे, पे आप देख सकते हैं बहुत ही अनप्रोफेशनल एज डिटेक्शन यहाँ पे किया है। तो एक्चुअली ऐसा नहीं कि हर एक सिचुएशन में Realme better है या हर एक सिचुएशन में MI better है। एज डिटेक्शन एक एआई बेस्ड काम है, तो इसके हिसाब से किस जगह पे कैसा ऑप्टिमाइज ये पे किया है उस हिसाब से ये डिपेंड करता है कैसा हमें आउटपुट देखने को मिलेगा। एंड स्किन टोन का डिटेलिंग अगर मैं आपको दिखाऊं तो जूम करके ये पे आप देख सकते हैं कैसा ये पे हमें डिटेलिंग देखने को मिल रहा है। डिटेलिंग के अंदर ऑब्वियसली दोनों के अंदर कोई कंपेरिजन नहीं हो सकता क्योंकि दोनों के अंदर ही बहुत ही same to same and detailing के ऊपर काम किया है। अगला इस डॉगी का पिक्चर ये पे आप देख सकते हैं, ये Portrait मोड से खींचा गया है और बैक कैमरे के अंदर Portrait मोड अगर आप ऑन करते तो दोनों के अंदर डिटेलिंग ये पे आप समझ सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके कलर टोन प्रोवाइड कर रहा है Realme X7। जो एक्चुअल सनसेट का सिचुएशन है उस थीम को समझ के एक बहुत ही सनसेट टाइम कलर थीम ये पे प्रोवाइड कर रहा है Realme X7। इसके बाद जो कलर टोन ये पे किया है देखने में बहुत ही एक ड्रामेटिक कलर ये पे लग रहा है। वहीं पे Mi 10i एक बहुत ही नेचुरल एंड न्यूट्रल टोन ये पे प्रोवाइड किया है जो अब इसलिए एक सिंपल रॉ टोन है। पीछे जो ब्लर ये पे किया है इसके ऊपर अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो ब्लडीनेस दोनों के अंदर ही सही है बट स्लाइटली ये पे ज्यादा मिल रहा है Realme X7 के अंदर। अगला एज डिटेक्शन की बात करूं तो इसके कान जो है बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे डिटेक्ट करके बहुत ही बढ़िया ये पे काट आउट दिया है Realme X7। वहीं पे Mi 10i ये पे आप देख सकते हैं कैसा काम किया है यार के एक पार्ट जो है ये ब्लर कर दिया है। तो ठीक तरीके से कटिंग एंड एज डिटेक्शन बिल्कुल ही नहीं किया है Mi 10i और X7 इसके अंदर बहुत ही अच्छे तरीका काम किया है। तो इस सीन में समझ में आता है कोई भी डॉगी या ऐसे कोई चीजों का पिक्चर अगर आप लेते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके का आउटपुट आपको मिलने वाला है Realme X7 से। अगला ये नॉर्मल बैक कैमरा से खींचा हुआ है, कोई Portrait मोड ये पे हमने ऑन नहीं किया। तो डिटेलिंग ये पे आप देख सकते हैं पीछे का जो बैकग्राउंड है इसके ऊपर बहुत ही अच्छे तरीके से विजिबल हो रहा है। Mi 10i का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया है एंड विजिबल भी बहुत ही अच्छे तरीके से हो रहा है। एंड Realme के अंदर स्लाइटली हमें स्मूथनेस देखने को मिल रहा है। एंड यहाँ पे बियर्ड का पिक्चर भी ये पे आप देख सकते हैं, दोनों का बियर्ड आप देख लो। Realme ने ये पे बहुत ही ज्यादा स्मूथ कर दिया है। वहीं पे Mi 10i इसके टेक्सचर एंड कॉन्ट्रास्ट को समझ के बहुत ही अच्छे तरीके से इसको विजिबल कर दिया है। एंड फुल फेस के ऊपर अगर मैं जूम करूँ तो ये पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा लाइट अप कर दिया एंड एक्सपोजर को ये पे कंट्रोल नहीं कर पाया Realme ने। वहीं पे MI एक बहुत ही अच्छे तरीके कॉन्ट्रास्ट वाला सिनेमेटिक लुक ये पे प्रोवाइड करने की कोशिश किया है ओवरऑल पिक्चर के अंदर। एंड सैचुरेशन वाइब्रेंस में तो ऑब्वियसली Realme बेटर है। X7 का सैचुरेशन पीछे आप देख सकते हैं पत्ते बहुत ही ज्यादा यहाँ पे ग्रीन है एंड HDR भी बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे मैनेज किया है। वहीं पे Xiaomi ने बहुत ही अच्छे तरीके कॉन्ट्रास्ट एंड डार्क लुक ये पे प्रोवाइड करने की कोशिश किया है। तो दोनों ये पे अपने अपने जगह बेस्ट है, आप अपने खुद के प्रेफरेंस के हिसाब से इसको जज करिए। एंड अगर आपको थोड़ा सा DSLR and raw tone वाला पिक्चर पसंद है, उसको अगर आप बाद में एडिट करना चाहते हैं, एडिट के ऊपर एक बेटर टोन ले आने की कोशिश करते हैं तो आप जा सकते हैं Xiaomi की तरफ। अगला इसके अंदर Night Mode ऑन करके हमने ये पिक्चर खींचा है, जहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरिटी बहुत ही अच्छी तरीके से पे विजिबल हो रहा है Realme X7 के अंदर। ओवरऑल पिक्चर एंड बैकग्राउंड के ऊपर आप नजर डाल सकते हैं, जो सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट है सभी के ऊपर ये पे आप नजर डाल सकते हैं। क्लियरिटी बहुत ही अच्छी तरीके से पे मेंटेन किया है Night Mode के अंदर Realme X7 ने। बट लाइट का जो एक्चुअल काम है जो ये पे मैंने कैप्चर करने की कोशिश किया है और जो इसका मेन अटेंशन है ये पे आप देख सकते हैं लाइट्स को बहुत ही अच्छी तरीके से ये पे आप देख सकते हैं विजिबल हो रहा है Mi 10i के अंदर। वहीं पे X7 ने इसको पूरी तरीके से व्हाइट कर दिया तो लाइट मैनेजमेंट ये ठीक तरीके से नहीं कर पाया, एक्सपोजर ये पे बहुत ही ज्यादा कर दिया। वहीं पे Mi 10i ने छोटे से जगह को एक्सपोजर हाई करके पूरे लाइट्स को ये पे विजिबल कर दिया, कहाँ लाइट्स ये पे गिर रहा है तो आग के जो फ्लिकर है वो बहुत ही अच्छे तरीके से एंड प्रॉपर तरीके से विजिबल किया Mi 10i ने। एंड ओवरऑल नाइट के अंदर कैसा हमें लाइट मैनेजमेंट देखने को मिलता है वो भी ये पे आप जज कर सकते हैं। अगला ये और एक Night Mode से खींचा हुआ पिक्चर है मार्केट के अंदर, जहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो लोगो है इसके अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से कलर एंड लाइट मैनेज किया है Realme X7 ने, बिल्कुल इसको ओवर एक्सपोज नहीं किया है। ब्लू जो कलर है वो प्रॉपर तरीके से ये पे मैनेज किया है। वहीं पे X7 ने इसको ठीक तरीके से मैनेज नहीं कर पाया एंड पूरे बोर्ड के कलर को ये पे सेम एंड सॉलिड नहीं रख पाया। एंड ये पे जो टेक्स्ट है इसको अगर मैं फुल जूम करके दिखाऊं तो ये पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से ये पे विजिबल है Realme X7 के अंदर। एंड हर एक बोर्ड कलर लाइट सिचुएशन के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से पे कलर मैनेज किया है। वहीं पे Mi 10i ने इसके कलर एंड एक्सपोजर को बिल्कुल ही बैलेंस नहीं कर पाया। एंड ये देखने में आप समझ सकते हैं इसके अंदर डिफरेंस हमें कैसा मिल रहा है। तो नाइट के अंदर सैचुरेशन तो ऑब्वियसली दोनों के अंदर ही बहुत ही बढ़िया है, डायनेमिक रेंज बहुत ही अच्छी तरीके से काम किया है। और ये पे आप देख सकते हैं X7 के अंदर जो स्काई है वो पूरी तरीके से डार्क कर दिया, जिसकी वजह से एक सिनेमेटिक लुक ये पे क्रिएट हो रहा है। एंड Mi 10i ने स्काई को लाइट अप करके बिल्कुल इसको प्रोफेशनल लुक नहीं दे पाया। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगा तो इस वीडियो को दिल खोल के एक बड़ा सा लाइक और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल SB digital को। और मैं आपके भाई मिलता हूँ नेक्स्ट और एक जबरदस्त वीडियो में, तब तक के लिए बाय।